फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। तो चलिए हम लोग आज बनाते हैं mutton paya. इस ठंड में mutton paya बनाएँगे तो बहुत ही टेस्टी, अमेजिंग लगता है इसका टेस्ट। खाने का चार चाँद ही लग जाता है और ये हम लोग को हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहता है। जिनको घुटने का प्रॉब्लम है उनको कभी-कभी ज़रूर बनाना चाहिए अपने घर पे और घुटनों का दर्द को छूमंतर करना चाहिए। यानी कि जिनको हड्डियों में प्रॉब्लम है उनको ज़रूर खाना चाहिए महीना में एक बार। तो देखिए हम लोग मटन ले मैंने मटन का पाया लेकर आए थे। तो देखिए हम लोग बना के इस तरह करके कितना टेस्टी देखने में लग रहा है। हालाँकि पीसेस हम लोग छोटा-छोटा कर दिए थे, लेकिन बना था बहुत गजब का। तो चलिए इसका पूरा प्रोसेस हम लोग देखते हैं वीडियो में किस तरह से इसको हम बनाए हैं। और आप लोगों को मेरा ये वीडियो यदि अच्छा लगा हो mutton paya बनाने का तरीका तो लोगों के साथ शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिएगा। तो ये देखिए बन के तैयार हो चुका था मेरा इस तरीके से। इसका जो ग्रेवी है ना वो बहुत जड़ी बूटियों वाला ग्रेवी रहता है, तो ज़रूर खाना पीना चाहिए। तो चलिए इसका पूरा प्रोसेस हम लोग देखते हैं कि कैसे इसको हम लोग सफाई करते हैं, बनाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग कढ़ाई चढ़ा दिए थे। कढ़ाई में गर्म पानी हो चुका था हम लोग का, उसमें इसको हम लोग डुबो देंगे। डुबोने के बाद में पाँच से छः मिनट तक उबलने देंगे ताकि इसका हम लोग जो बाल है रोए हैं उसको अच्छे से हटा सकें। तो ये देखिए गर्म पानी में पाँच मिनट हो चुका था। तो इस तरह से पकड़ पकड़ के सारे बाल को हम लोग हटा लेंगे, क्योंकि ये थोड़ा मेहनत वाला चीज़ होता है तो थोड़ा टाइम लगता है इसको निकालने में बाल को, पर कोई बात नहीं, थोड़ा हेल्थ के लिए सोचना है तो थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा। तो देखिए इस तरीके से हम लोग पूरे बाल को हटा लिए थे। अब जो बाल थे सो थोड़ा बहुत बच गए थे उस तरह हटाने के बाद, तो इस तरह करके हम लोग आग में जला दिए थे। आग में जलाने के बाद देखिए इसको हम लोग इस तरह से सफाई कर लिए थे। अब बिल्कुल फ्रेश और साफ़ हो चुका था हम लोग का mutton paya. तो चलिए इसका हम लोग आगे का प्रोसेस करते हैं। तो हम लोग डाल दिए कढ़ाई में तेल। तेल डालने के बाद में इसमें हम डालो तेज़पत्ता। तेज़पत्ता डालने के बाद दो बड़े साइज़ का हम लोग प्याज डाल देंगे। जब अच्छे से ये भून जाएगा प्याज रेड होने तक, तो इसमें हम लोग mutton paya जो कट करके रखे हैं फ्रेश करके धो के, उसको हम लोग डाल देंगे। तो किनको किनको हड्डियों का प्रॉब्लम है ज़रूर अपने घर में बनाइए और सेहतमंद रहिए mutton paya खा करके। तो देखिए लाल होने तक इसको भूनना अच्छे से। और इस ठंड में तो ये गजब का टेस्ट लगता है, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा इस ठंड में mutton paya. गर्मी दिन में नहीं बनाइएगा तो चलेगा, लेकिन ठंड में ज़रूर बनाइएगा। देखिए मेरा ये प्याज भून चुका था बहुत अच्छे से, लाल हो गया है, आप लोग देख रहे होंगे।
तो इसमें हम लोग देखिए छोटे छोटे पीसेस कर लिए थे कट करके। थोड़ा बड़ा पीसेस हमको रखना था, लेकिन थोड़ा ज़्यादा छोटा छोटा पीसेस हो गया तो कोई बात नहीं, ये ऐसा भी चलता है ये। तो को इसको हम लोग भून लेंगे दो मिनट तक। इसका थोड़ा खुशबू अलग टाइप का रहता है, जब तक इसका खुशबू चला ना जाए तब तक इसको हम लोग भूनेंगे थोड़ा, दो से पाँच मिनट। ये देखिए हम लोग को भून गया था, अच्छे से भुना गया। उसके बाद हम लोग इसमें डाल देंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट। इसको भी दो मिनट के साथ में भूनेंगे हम लोग। ये थोड़ा लगता है मेहनत ज़्यादा बनाने में, लेकिन सेहत से भरपूर है ये। आप सेहतमंद हमेशा रहेंगे तो ज़रूर अपने घर में बनाइएगा। बच्चे नहीं खाएँगे फिर भी उनको ज़रूर ट्राई करवाइएगा, क्योंकि बच्चे लोग थोड़ा दौड़ धूप करते हैं तो बोलते हैं घुटना में दर्द है, पैर में दर्द है, तो उन लोग को भी ज़रूर खिलाइए। तो देखिए हम लोग नाल डाल दिए थे, हल्का सा नमक डाले हैं क्योंकि बाद में भी हम लोग नमक ऐड करेंगे। और भून भी चुका है हमारा लहसुन अदरक का पेस्ट अच्छे से। धीमी धीमी आंच पे भूनिएगा वरना ये नीचे चिपक भी सकते हैं कढ़ाई में। थोड़ा सा देखिए हम लोग हल्दी डाल दिए थे। बस अभी चार चीज़ें ही डालना है इसमें। इसमें ज़्यादा मसाले नहीं पड़ते हैं, कम ही मसाला में ये बन के तैयार हो जाते हैं। इसका एक बेनिफिट तो ये है कि इसमें बहुत कम मसाले से बनता है ये। हल्दी मेरा भुना गया, नमक डाल दिए, लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिए। अब हम लोग चढ़ा देंगे कुकर। जो भून के हम लोग रखे हैं वो सारा इसमें ऐड कर देंगे कुकर में, और हम लोग पानी डाल देंगे ढेर सारा। तो देखिए सारा हम लोग डाल चुके थे mutton Paya को कुकर में। अब इसमें हम लोग पानी डाल दिए हैं, मर्ज, अपने मर्ज़ी के अनुसार पानी डाल लें। पानी को थोड़ा ज़्यादा ही डालें क्योंकि mutton Paya बनने के बाद थोड़ा गाढ़ा हो जाता है, इसलिए। तो इसका जो पानी हम लोग डाले हैं, जो ग्रेवी बाद में बनेगा वो बहुत जड़ी बूटियों वाला ग्रेवी रहता है ये, तो थोड़ा पानी ज़्यादा ही ऐड करें। पानी ऐड करने के बाद में हम लोग कुकर का ढक्कन लगा दिए। उसके बाद हम लोग पाँच से छः सीटी आने तक इसको हम लोग अच्छे से होने देंगे, पाँच से छः सीटी आने तक। जब पाँच से छः सीटी आ जाएगा तो देखिए इस टाइप का हो जाएगा। इसको हमको लोग रखेंगे साइड में, तब तक फिर से हम लोग चढ़ाएँगे कढ़ाई। अब कढ़ाई चढ़ाने के बाद डालेंगे हम लोग तेल। अब थोड़ा कम कम ही तेल डालेंगे क्योंकि एक बार तेल हम लोग डाल चुके हैं हल्का। तो इसमें हम लोग डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तो ये देखिए लिए है जीरा, गोलकी, लौंग और एक दालचीनी का टुकड़ा और इलायची। इन सबको अच्छे से डाल देंगे। डालने के बाद थोड़ा चटक जाएगा अच्छे से। तो इसमें हम लोग डाल देंगे प्याज। दो बड़े साइज़ का फिर से हम लोग लिए प्याज। थोड़ा छोटा छोटा चॉपिंग किए हैं, बड़े साइज़ में नहीं कट करना है। इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट करके प्याज हम लोग डाल देंगे।
जब प्याज अच्छे से भून जाएगा तो इसमें जो हम लोग रखे हैं mutton Paya को सॉरी, हम लोग इसमें डालेंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट। जब प्याज भून जाएगा तब ये देखिए फिर से हम लोग डाल दिए लहसुन अदरक का पेस्ट। लहसुन भी और अदरक भी हम लोग हेल्थ के लिए अच्छा रहता है इस ठंडी में, तो इसलिए इसमें जाता है लहसुन अदरक का पेस्ट। अब जब वो भून जाएगा अच्छे से तो mutton Paya को जो हम लोग निकाल उबाल के रखे हैं सीटी लगा करके, वो निकाल के सारा ऐड कर देंगे इसी में। ये देखिए कुकर से डायरेक्ट निकाल के हम इसमें डाल रहे हैं। इसके साथ में जब हम लोग सब निकाल के डाल देंगे, इसके बाद हम लोग इस भूनेंगे दो मिनट तक। देखिए सब निकाल चुके हैं हम लोग। इसको अच्छे से चलाते हुए दो मिनट धीमी धीमी आंच पे बनाना है, भुनना है। देखिए इस तरह से। इसके बाद इसमें हम लोग अब फिर से डालेंगे कुछ मसाले। पहले तो मसाले पड़े नहीं हैं, पर अब हम लोग मसाले इसमें कुछ ऐड करेंगे। हल्का सा हल्दी ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे और धनिया पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर। ये देखिए धनिया पाउडर था, लाल मिर्ची पाउडर था और हल्दी था, ये तीनों को ऐड करेंगे। और आप स्वाद के अनुसार नमक डालें और कस्तूरी मेथी थोड़ा सा क्रश करके डाल दें। कस्तूरी मेथी डालने से बहुत ही फ्लेवर टेस्ट बदल जाता है। तो आप चाहें तो डाल सकते हैं यार, वरना स्किप भी कर सकते हैं। तो मेरे पास था तो हम इसलिए डाल दिए थे। ये देखिए धीमी धीमी आंच पे अब मसालों को थोड़ा भूनेंगे हम लोग। लोग बोलते हैं ना कि जिस चीज़ में ज़्यादा मेहनत है वो चीज़ बहुत टेस्टी लगता है, तो इसी तरह इसमें थोड़ा मेहनत ज़्यादा है पर खाने में बहुत टेस्टी रहता है ये। रोज़ नहीं तो महीना में एक बार ज़रूर आप बनाइए अपने घर में, सबको हड्डियों का देख रेख करिए इस तरह का mutton Paya बना करके। तो देखिए मेरा मसालों के साथ में भून गया बहुत अच्छे से। अब इसमें हम लोग डाल देंगे हल्का नमक, पहले डाले थे और अभी हल्का नमक और डाल दिए हैं, यानी कि अब आपको स्वाद के अनुसार ही नमक डालना है। तो देखिए अब सारे मसाले मेरा बहुत अच्छे से भून चुके हैं। अब इसको हम लोग फिर से ट्रांसफ़र करेंगे कुकर में। अब सारे हम लोग कुकर में डाल दिए हैं और इसका जो हम लोग ग्रेवी बना के रखे थे कुकर में था, वो ग्रेवी को हम लोग सारा इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए सारा जो ग्रेवी रखे थे कुकर में उबलने के बाद हुआ था, वो सारा हम लोग इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छे से हम लोग चलाएंगे। हमको देखिएगा अभी मिलाने के बाद कितना अच्छा लगेगा।
ये देखिए मिल चुका है हम लोग का। तो देख रहे होंगे आप गाढ़ा गाढ़ा लग रहा है ग्रेवी थोड़ा तो इसमें हम लोग थोड़ा पानी ऐड करेंगे। जैसे कि पहले आपको बताएँ अभी हम कि थोड़ा इसका पतला ग्रेवी ही रहता है, वही अच्छा लगता है। तो थोड़ा इस तरह हम लोग पानी ऐड कर दिए हैं। अब कुकर का ढक्कन फिर से बंद किए और दो लोग सीटी आने तक फिर से इसको उबाल लेंगे। ये देखिए मेरा ये बन के तैयार हो चुका है mutton Paya. इसमें हम लोग हरा पत्ता हरा पत्ता का धनिया, <laughs> सॉरी, हरा धनिया ऐड करेंगे। ये देखिए हम लोग गार्निश कर लिए हैं हरे पत्ते धनिया से। और इसके बाद आप लोग को हम सर्व करके दिखाते हैं कि मेरा mutton Paya कैसा बना है। तो जिनके जिनके मुँह में पानी आ रहा होगा वो जल्दी से जाइए मटन दुकान पे और लेके आइए mutton Paya और अपने घर पे एंजॉय करिए। अब मेरा चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए और अपना सपोर्ट और साथ दीजिए। एंजॉय mutton Paya और आप लोग को मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना सपोर्ट और साथ देते रहिए। और कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि मेरा mutton Paya कैसा बना है और आप लोगों को कैसा लगा। तो एंजॉय mutton Paya. बाय।